अस्सलाम दोस्तों, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, मुझे बहुत से लोगों के कमेंट्स आते हैं, बहुत से लोगों के मैसेजेस आते हैं कि सर हमें सिर्फ इतना बता दें कि ऑनलाइन लोन एप्लीकेशंस बैन कब होंगी। आज की वीडियो आप तमाम लोगों के लिए है कि ऑनलाइन लोन एप्लीकेशंस कब बैन होंगी। तो इस पे मैं आपको कहना चाहता हूं कि जितनी भी लोन देने वाली ऑनलाइन लोन एप्लीकेशंस हैं, इसके पीछे बहुत बड़ा माफिया है। अगर आप हकीकत सुनना चाहते हैं, अगर आप हकीकत बर्दाश्त कर सकते हैं, तो आज की वीडियो में मैं आपको हकीकत बताऊंगा। इसके बाद हो सकता है बहुत से लोग कहें मुझे इसने पैसे लेके ये वीडियो बनाई है, ये इनके साथ मिला हुआ है। मैंने आज तक किसी से पैसे नहीं लिए, मैंने आज तक किसी से किसी के लिए वीडियो नहीं बनाई। मैंने जो वीडियो बनाई है वो अपने ऑडियंस के लिए, अपने पाकिस्तानियों के लिए बनाई है। बेसिकली मैं अपने पाकिस्तान को ग्रो करता हुआ देखना चाहता हूँ, आगे बढ़ता हुआ देखना चाहता हूँ। लेकिन अपनी तमाम वीडियोस में जितनी भी मैंने बताई बनाई हैं उसमें आप लोगों को यही बताया है कि आप लोन लेने वाली एप्लीकेशन से दूर रहें, इनसे बच के रहें, लोन मत लें। लेकिन लोग हट नहीं रहे, लोग अभी भी लोन अप्लाई कर रहे हैं, लोन ले रहे हैं और इसमें दस्ते चले जा रहे हैं, फंसते चले जा रहे हैं। अब एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि और कितनी सारी चीज़ें हैं जो हराम है, नाजायज़ हैं, लेकिन वो पाकिस्तान में वर्क कर रही हैं। सिगरेट का पैकेट अगर आप दुकान से लेने जाएं तो उसके ऊपर लिखा होता है कि ये आपकी सेहत के लिए मुज़िर सेहत है, लेकिन फिर भी वो बिक रहा है, वो बैन नहीं हुआ, क्योंकि कंपनियां बहुत बड़ी हैं, माफिया है, उनके पीछे पैसा है। लोगों को पता है कि सिगरेट पीने से मैं बीमार हो सकता हूं, मेरे फेफड़े ख़राब हो सकते हैं, मुझे कैंसर हो सकता है, फिर भी लोग पी रहे हैं। शराब हराम है, शराब भी बिक रही है, शराब बन भी पाकिस्तान में रही है, बिक भी पाकिस्तान में रही है, चरस भी बिक रही है, कोकीन भी बिक रही है, सारे जितने भी मंशियात है वो फरोख्त हो रही हैं। जिस्म फरोशी के अड्डे जहाँ पे काम कर रहे हैं, लोगों को पता है ये चीज़ गलत है, ये हमें नहीं करना चाहिए, फिर भी कर रहे हैं। इसी तरह सेम लोन एप्लीकेशंस है, आप लोगों को पता है कि सूद नहीं लेना चाहिए, सूद हराम है, सूद लेके हम इसमें फंस जाएंगे। सूद लेना और देना ये अल्लाह ताला से एक जंग है, और जो अल्लाह ताला से जंग करेगा वो कामयाब हो ही नहीं सकता ज़िंदगी में कभी। इस चीज़ का पता होने के बावजूद लोग लोन लेते हैं। क्यों लेते हैं? क्योंकि उनको पैसों की ज़रूरत है, पैसे चाहिए। गुर्बत बहुत है पाकिस्तान में, पैसे नहीं है। जब लोगों के बच्चे भूखे भूख से रो रहे होते हैं तो वो ये नहीं देखते ये हराम है या हलाल है, वो कहते हैं बस पैसे आने चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पास बहुत पैसा है, वो भी नहीं ये देखते कि ये हराम है कि हलाल है, कोई मरता है तो मर जाए। जिस तरह हमारे बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं जो दूध में मिलावट करके बेच रहे हैं, आटे में मिलावट करके बेच रहे हैं, तो और बहुत सारी चीज़ों में मिलावट करके बेच रहे हैं, उनके लिए हराम हलाल कुछ नहीं है, उनके लिए सिर्फ पैसा है। कहीं पैसा, लोग पैसे की हवस में हराम हलाल को भूल चुके हैं, कहीं लोग अपने बच्चों के आंसू देख के, अपने बच्चों के गुर्बत को देख के अपने घर को चलाने के लिए हराम हलाल के कॉन्सेप्ट को भूल के वो पैसों को अप्लाई कर देते हैं।
पैसे मत लें ऑनलाइन एप्लीकेशन और ये इनके पीछे जो माफिया है, मुझे नहीं लगता कि ये बैन होंगी, क्योंकि मैंने जहाँ तक मैंने सोचा है, इंडिया कितना बड़ा मुल्क है, इंडिया की कितनी बहुत बड़ी आबादी है। इंडिया में लोन एप्लीकेशन आई, लोगों ने खुदकुशियाँ की। इंडिया की पुलिस ने मुख्तलिफ़ मकामात पर लोन एप्लीकेशन के जो कॉल सेंटर है, वहाँ पे छापे मारे, उन लोगों को पकड़ा, उनको हरास, उनको पकड़ के जेल में डाला, उनके जो पैसे ये बाहर भिजवाते थे 500 करोड़ तक इनकी वो जो पेमेंट है वो इन्होंने जब्त की। लेकिन अभी तक प्रॉपर तौर पे इंडिया में बैन नहीं हो सकी तो हमारे पाकिस्तान में तो किसी इदारे को टेंशन ही कोई नहीं है। किसी को पता ही नहीं है कि लोन एप्लीकेशन पाकिस्तानियों को लूट रही हैं, पाकिस्तानियों के साथ स्कैम हो रहा है, पाकिस्तानियों से पैसे लूटे जा रहे हैं, हरासमेंट किया जा रहा है, लोगों को परेशान किया जा रहा है, लोग डिप्रेशन का मरीज़ हो रहे हैं, किसी के ऊपर कोई असर ही नहीं है। हर बंदा सिर्फ पैसे कमाने के चक्कर में है, हर बंदा अपनी कुर्सी के चक्कर में है, हर बंदा ये चाहता है कि बस मैं पैसे कमा लूँ, मैं दूसरे बंदे से आगे निकल जाऊँ। लेकिन मैं यहाँ पे आपको फिर एक बार कहूँगा कि लोन एप्लीकेशन के ऊपर अपनी ज़िंदगी का टाइम वेट ज़ाया मत करें। लोन एप्लीकेशंस के ऊपर आप हर रोज़ जो है वो रिसर्च करना छोड़ दें। बस जहन में एक चीज़ बैठा लें कि ये सूद है, ये हराम है। जिस तरह आप दूसरी कामों को समझ चुके हैं, दूसरे कामों का आपको पता है, जैसे मैंने आपको बताया कि जिस्म फरोशी के अड्डे हैं, आपको पता है, लेकिन जो लोग जानते हैं वो उनको पता है कि ये गलत चीज़ है, वो नहीं करते। लोन एप्लीकेशन को भी इसी तरह आप समझ रहे हैं कि ये गलत चीज़ है, सूद है, इसे अपने पैसे नहीं लेने। सो आज की वीडियो में इतना ही। आपको मैं लाना चाहता हूं ऑनलाइन अर्निंग की तरफ, जहां से आप अपने हालात को बदल सकते हैं, लाखों रुपए कमा सकते हैं। आपको लोन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको हरासमेंट होने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और हमारे पाकिस्तान में यूट्यूब पर बहुत से लोग आपको सिखाने वाले हैं कि ऑनलाइन अर्निंग कैसे होती है, लेकिन आपको होगी नहीं ऑनलाइन अर्निंग। तीन से चार बंदे ऐसे हैं जो रियल में आपको बताएंगे, बाकी सब बंदे किसी के भी चैनल पर, मैं अब यहाँ पे किसी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन अगर आप उनके चैनल पर देखें, बड़े बड़े चैनल है, आप उनकी बेशुमार वीडियोस देख लें, आपको एक रुपए की अर्निंग नहीं होगी, लेकिन जिस बंदे का वो चैनल है उसको अर्निंग होगी, क्योंकि यूट्यूब से अर्निंग होती है। वो आपको चांसेस दे के खुद बैठ के यूट्यूब से पैसे कमा रहे हैं। आप लोगों को उन्होंने ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है कि यहाँ से अर्निंग ऐसे होगी, ऐसे होगी, ऐसे होगी, नहीं होती। जो होने वाली साइडें हैं वो मैं आपको बताऊंगा, रियल में जो चीज़ें हैं वो मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल नोटिफिकेशन के बटन को ऑन करना पड़ेगा, ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप मेरी वीडियो से फ़ायदा उठा सकें। सो आज की वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलती है और हम और बेहतर और अच्छी रिसर्च करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।